Hi friends, welcome back to Education India. तो यहाँ भी बात करेंगे राजस्थान बेरोजगार भत्ता योजना के बारे में। आपको हम इस वीडियो में बताएँगे कि किन किन को मिलेगा बेरोजगार भत्ता योजना का लाभ, यानी कि जो पैंतीस सौ रुपये निर्धारित किया गया है वह किन किन को मिलेगा और आपको ये बेरोजगार भत्ता में कैसे फ़ायदा लेना है। संपूर्ण जानकारी के लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा पूरा और देखना होगा लास्ट तक। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी मेरी गुजारिश की, यदि आप हर समय ऐसी अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब और पास ही में आ रहे घंटी के निशान को जरूर दबाएगा ताकि आपको ऐसी हर अपडेट सबसे पहले मिल सके। चलिए अब करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो राजस्थान में बेरोजगारी की समस्या को कम करने के लिए हर बेरोजगार को बेरोजगार भत्ता योजना के तहत पैंतीस सौ रुपये दिए जा रहे हैं। तो लेकिन दोस्तों इसमें भी कुछ ऐसी आवश्यक शर्तें आ जाती हैं जिससे हर किसी बेरोजगार को ये फ़ायदा नहीं मिलेगा। अब दोस्तों किन को मिलेगा फ़ायदा और किन को नहीं मिलेगा फ़ायदा, अब देखिए यहाँ पर कि किन किन को मिल रहा है इसका फ़ायदा और किन किन को नहीं मिल रहा है इसका फ़ायदा। तो दोस्तों इसकी आवश्यक शर्तों में सबसे पहली शर्त यही है कि आज सबसे पहले तो राजस्थान के निवासी होने चाहिए। आप समझ गए होंगे बात कि यदि आप राजस्थान में रहते हैं तो ही आपको ये फ़ायदा मिलेगा। जो राजस्थान का युवक है वही ले पाएगा राजस्थान में बेरोजगार भत्ता योजना का लाभ। अब दोस्तों दूसरा नियम है आप सबके लिए कि आपको दसवीं बारहवीं पास और ग्रेजुएट यानी कि बीए किया हुआ होना चाहिए, स्नातक पास बीए किया हुआ होगा तो ही आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। अगला दोस्तों यहाँ पे थर्ड नियम है आपके लिए कि इस योजना का लाभ जो है आप 21 से 35 वर्ष के बीच हुए तो ही ले पाएंगे। यानी कि दोस्तों यदि आपने 21 से 35 वर्ष क्रॉस कर ली है, 21 से नीचे है या फिर 35 वर्ष क्रॉस कर लिया यानी कि ऊपर चले गए हैं तो आप इसका फ़ायदा नहीं ले पाएंगे। और दोस्तों यदि आप इससे छोटे हैं यानी कि चौंतीस वर्ष के या तैंतीस वर्ष के हैं तो आप इसमें अभी आवेदन कर सकते हैं और फिर जैसे ही आप पैंतीस वर्ष से ऊपर जाएंगे तो आपके लिए बेरोजगार भत्ता बंद हो जाएगा और फिर आपको ये फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पर जो अगला नियम आता है वह यही है कि इक्कीस से पैंतीस वर्ष जो भी होता है वह इसका फ़ायदा ले पाएगा। अगला नियम है आप सबके लिए कि जो यहाँ पर इस योजना का लाभ ले पाएगा उसकी आयु, उसकी जो आय है, वार्षिक आय है उसके परिवार की, वह तीन लाख से कम होनी चाहिए। बात आप समझ गए होंगे। पूरी बात यह है कि यदि वह परिवार है, उसके परिवार में माता पिता जी की आय या भाई की आय पूरी कुल मिला के तीन लाख तक ही है, यानी पूरी वार्षिक आय तीन लाख है तो उसको फ़ायदा मिल जाएगा और वह बेरोजगार की श्रेणी में आ जाएगा। अगला नियम है आप सबके लिए कि वह एक तरह से कहा जाए तो किसी भी रोजगार में नहीं लगा होना चाहिए, यानी कि रोजगार मुक्त वह बेरोजगार पूरी तरह से होना चाहिए। वह निजी नौकरी में भी नहीं लगा होना चाहिए, तब उसको बेरोजगार माना जाएगा और उसको बेरोजगार भत्ता मिला जाएगा। अब दोस्तों इसके लिए भी अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है। जैसे महिला को पैंतीस सौ रुपये दिया जा रहा है तो महिला जो है पुरुष है उनको तीन हज़ार रुपये दिया जा रहा है। आपने ये बात पहले से ही सुन ली होगी और मैं अब आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि यह बात है जो कि बेरोजगार भत्ता में एक तरह से कैटेगरी वाइज बनाती है इस योजना को। अब दोस्तों आगे बात आती है आप सबके लिए कि दस्तावेज किस प्रकार के होंगे, यानी कि कौन कौन से इसमें आवश्यक हमसे दस्तावेज मांगे जाएंगे जब हम अप्लाई करते हैं। तो अब ये भी जानकारी आप प्राप्त कर लीजिए कि कौन कौन से आपसे आवेदन के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज मांगे जाएंगे। तो आपने बात समझ गए होंगे कि आवेदन के पास जो है एक तरह से सबसे पहला तो आपको भी पता होगा कि आधार कार्ड तो अनिवार्य होना ही चाहिए, क्योंकि आधार कार्ड हर वक्त मांगा जाएगा और यहाँ पर भी आधार कार्ड आपसे मांगा जाएगा। जब आप आवेदन करने जाएंगे तो सबसे पहला तो आपसे यही आवेदन के रूप में, डॉक्यूमेंट के रूप में मांगा जाएगा जो है आधार कार्ड। तो ये आधार कार्ड है तो आप इसका फ़ायदा ले पाएंगे, अन्यथा नहीं, क्योंकि आधार कार्ड वाला वही व्यक्ति अपना प्रमाणित कर पाएगा कि हम एक बेरोजगार श्रेणी में आते हैं। इसी कारण वहाँ से प्रूफ हो जाएगा कि आप बेरोजगार श्रेणी में आते हैं, इसी कारण आपको आधार कार्ड देना होगा। और दोस्तों यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड भी दे सकते हैं। तो पैन कार्ड तो आपके पास बना होगा तो पैन कार्ड भी आपके लिए चलेगा। दोस्तों दूसरा नियम आता है आपके लिए जो कि आवेदन में है, दस्तावेज में है, प्रमुख है, वह है voter ID card. Voter ID card आपसे मांगी जाएगी जो कि आपके यहाँ पे प्रमाणित कर देगी, वो भी थोड़ा बहुत आधार कार्ड के बाद में। तो दोस्तों अगला आपके लिए जैसा कि मैं बता दूं कि आपको पास जो है भामाशाह आईडी कार्ड, भामाशाह की आईडी कार्ड भी होना अनिवार्य है आवेदक के पास, यानी जब आप आवेदन करने जाएंगे तो आपको ये भी मांगा जाएगा भामाशाह की आईडी कार्ड। अब दोस्तों आवेदन के लिए आपको ईमेल आईडी देनी होगी, आपको आपके मोबाइल नंबर देने होंगे और कुछ आपसे और जानकारी देनी होगी जो कि आपकी सत्यता की पुष्टि कर देगा कि हम एक बेरोजगार की श्रेणी में आते हैं, हमको फ़ायदा मिलना चाहिए। और दोस्तों साथ ही आपको जानकारी और कुछ प्रमाण पत्र भी देना होगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ बतानी होगी और आपके जैसे प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र में आपको ये सारी जानकारी मिलेगी तो वह आपकी फोटोकॉपी वहाँ पर जमा करवानी होगी। तो ये बात होती है दस्तावेज की प्रमुख, जो कि आपको दस्तावेज के समय उपलब्ध करवानी होगी, यानी कि आवेदन के समय आपको देनी होगी और दस्तावेज में मेन यही है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट जानकारी। इसके अलावा कुछ और भी बेसिक जानकारी होगी जो कि आपको जो आवेदन करेंगे आप तब ये मांगी जाएगी। तो जैसे मैं बता देता हूँ कुछ और जानकारी में, तो आपके पिताजी की यहाँ पे देखो फोटो कॉपी वगैरह, जैसे फोटो हुआ पिताजी की फोटो कॉपी, आपकी फ़ोटो, तो ये तो मांगी जाएगी, आपको पता होगा ये फोटो का फोटो आपको मांगी जाएगी। साथ ही आपके दोस्तों यहाँ पे पिताजी के प्रमाण पत्र भी आप देना चाहो तो दे सकते हो, वहाँ पर मांगा जाएगा। और ये साथ में आपका प्रमाण पत्र मांगा जाएगा, जन्म प्रमाण पत्र, आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, आपकी जो यहाँ पे कुछ और जानकारी आपसे मांगी जाएगी जिससे आपकी सत्यता की पुष्टि हो जाएगी। तो ये आपके लिए दस्तावेज की आवश्यक जानकारी है जो कि आपको आवेदक के रूप में देनी होगी। अब दोस्तों बात आती है कि आप आवेदन कैसे करेंगे और कहाँ से आवेदन करना है। तो आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले तो आपको ऑफिशियल साइट पर जाना होगा, बेरोजगार भत्ता की ऑफिशियल साइट।
तो सबसे पहले तो आपको राजस्थान बेरोजगार भत्ता प्राप्त करने के लिए ऑफिशियल साइट जो कि आपको यहाँ पे दिख ही रही होगी कि W W dot employment dot livelihoods Rajasthan dot government dot in है। तो इस पर जाना होगा और इस पर जाने के बाद में जब आप डायरेक्ट पर क्लिक करेंगे कि जो आपको डायरेक्ट पर क्लिक करना है, इसके बाद में आपको पहुँचने के बाद में अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस ऑप्शन पर दिखाई देगा। इसके ड्रॉप डाउन मेनू पर अप्लाई ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा पिक्चर में कि किस प्रकार का आपको क्लिक करना है। और यदि आप जो है यहाँ पे देखिए पहली बार इस पर आवेदन कर रहे हो तो आपको पहले इस वेबसाइट पर अपने आप को रजिस्टर करना होगा। इसके लिए आपको रजिस्टर बटन पर भी क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको कैप्चा भी एक डालना होगा जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। आपके लिए अलग अलग कैप्चा दिखाई देंगे, वह कि आपको डालना होगा और आपको भामाशाह कार्ड का उपयोग करके रजिस्ट्रेशन भी करना होगा। जैसा कि यहाँ पे देख ही रहे हो कि राजस्थान, इसके बाद में आपको नेक्स्ट यहाँ से कर देना होगा। और यहाँ पर दोस्तों राजस्थान में इस प्रकार का आपको जो है बेरोजगार भत्ता के लिए आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आप दोस्तों इसके बाद में S S O I D वहाँ से भी आप इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, वहाँ से भी आपके लिए ऑनलाइन फॉर्म उपलब्ध है। S S O I D वहाँ से आप आसानी से मिल जाएगा, नहीं तो आप इससे भी ऑफिशियल साइट से भी जो है आवेदन कर सकते हैं। दोनों में से कर सकते हैं या फिर ऑफिशियल जो ऐप आता है इसका राजस्थान बेरोजगार भत्ता का, वहाँ से भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये मैंने जानकारी दी है, आप सबसे पहले कहीं से भी आवेदन करें, लेकिन आवेदन अवश्य करिए यदि आप एक बेरोजगार हैं और इसका फ़ायदा लेना चाहते हैं। तो ये थी चार जानकारी आप सबके लिए कुछ बड़ी महत्वपूर्ण जो कि मैंने बताई है। और दोस्तों आपको जब भामाशाह पर क्लिक करेंगे, भामाशाह आईडी पर, तो वहाँ पर आपको ई कार्ड पर आईडी लिखनी है। यदि भामाशाह कार्ड अभी नहीं आया है तो भामाशाह रसीद पर लिखे इंट्रोमेंट नंबर आप लिख सकते हैं और दोनों में से किसी एक को लिखना होगा आपको। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो मैं आपको आवेदन की प्रक्रिया बता रहा हूँ किस प्रकार आपको आवेदन करना है। अब आपके पास कार्ड में से जिसका आवेदन भरना है उसको नाम को आपको चुनना है और उसके बाद अपने भामाशाह कार्ड में रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एसएमएस जाएगा, उसमें ओटीपी नंबर आपके पास आ जाएगा और फिर ओटीपी नंबर आपको डालना है। ओटीपी नंबर जैसे कुछ भी आए उसको आपको डाल के सही ओके कर डालना है नेक्स्ट करके। अब आपके भामाशाह कार्ड मोबाइल नंबर पर एसएमएस आपके पास आएगा। अब आपको S S O dot Rajasthan dot government in पर जाकर आपने आपको यूज़र नेम और एसएमएस में दिए पासवर्ड से लॉगिन करना है और वेबसाइट से में नीचे फ़ोटो भी जाएगी जिसमें दिए गए नंबर भी आपको लिखना है। तो इस प्रकार आप जो है आवश्यक जानकारी है जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। आराम से आवेदन हो जाएगा आपके लिए। वहाँ से आपको जब ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो आपके लिए वहाँ से अलग ही एक ऑप्शन नज़र आएगा जो कि ऑनलाइन का ऑप्शन है। वहाँ पर आपको क्लिक करेंगे तो वहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक दोस्तों अलग सा ऑप्शन आएगा अप्लाई का, वहाँ पर क्लिक करना है। अप्लाई का क्लिक करने के बाद में आपको वहाँ पर कुछ आवश्यक जानकारी जो भी आपसे मांगी जा रही है वह डाल देनी है। जैसे दोस्तों यहाँ पे भामाशाह कार्ड की बात हुई, आधार कार्ड की बात हुई, वह आपको जानकारी डाल देनी है। जैसे जानकारी डालते जाएंगे डालते जाएंगे तो वहाँ पर पूरी जानकारी डालने के बाद में आपको उस जैसे इस सबमिट का नीचे एक बटन दिखेगा वहाँ पर क्लिक कर देना है।
सबमिट का क्लिक करने के बाद में आपका ऊपर एक पट्टी आएगी दोस्तों, इसमें आपका लिखा होगा कि योर सक्सेसफुल, यानी कि दोस्तों आपका जो आपने आवेदन किया है वह आपका सही हो चुका है, अब आपको बेरोजगार भत्ता मिल जाएगा। तो यह थी सारी जानकारी आप सबके लिए बेरोजगारी भत्ता योजना को लेकर। दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि ये सारी जानकारी सबको मिले, आगे भी मिले। और आप इस वीडियो को शेयर करते हो तो दोस्तों इससे हमको ही नहीं खुशी मिलती, बल्कि आगे भी जो लोग होते हैं जो इस वीडियो का इंतजार करते हैं उनको भी ये खुशी मिलती है। तो इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में बस यही था आप सबके लिए, यही थी सारी जानकारी। और मैं आपसे छोटी सी गुजारिश करूंगा कि आप आगे भी हर अपडेट काम की पाना चाहते हैं और ऐसे ही हर वीडियो पाना चाहते हैं और बेरोजगार से जुड़ी समस्याओं का समाधान पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब और पास ही में आ रहे घंटी के निशान को जरूर दबाएगा ताकि आपको ऐसी हर अपडेट सबसे पहले मिल सके। चलिए अब इस वीडियो करते हैं खत्म। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।